हेलो दोस्तों, welcome to Studyuniverse. Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 30 मार्च 2019 और यह हमारी 114वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हाल ही में टेनिस का कौन सा कप बंद हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है होपमैन कप। हाल ही में होपमैन कप टेनिस का बंद हुआ है। यह कप 30 साल बाद बंद किया गया है। इसकी जगह मेंस एटीपी कप शुरू हुआ है। इस कप में 107 करोड़ रुपए की इनामी राशि दी जाती थी। यह कप ऑस्ट्रेलिया में खेला जाता था। अमेरिका इसे 6 बार, स्विट्जरलैंड 4 बार और स्पेन 4 बार जीत चुका है। दोस्तों अब बात आई है ऑस्ट्रेलिया की, तो मैप में आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में बता दें, ये जगह है ऑस्ट्रेलिया को दर्शाती है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर और प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन। तो इतना आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने 12वीं एशियन एयरगन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है मनु भाकर और सौरभ चौधरी। इन दोनों ने 12वीं एशियन एयरगन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। इन दोनों ने मिक्स्ड 10 मीटर एयर पिस्टल में पहला स्थान हासिल किया है। आपको बता दें, मनु भाकर और सौरभ चौधरी ने 12वीं एशियन एयरगन चैंपियनशिप में दूसरी बार गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख्यमंत्री हेल्पलाइन निराकरण में कौन सी जिला पंचायत नंबर 1 पर है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। सागर जिला पंचायत मुख्यमंत्री हेल्पलाइन निराकरण में 1 नंबर पर है। यह रैंकिंग हर महीने जारी की जाती है। सागर जिला पंचायत पिछले 8 माह में से 7वीं बार पहले स्थान पर आया है। दोस्तों अब बात आई है सागर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको सागर के बारे में बता दें। Madhya Pradesh का प्रथम विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में ही स्थित है। Madhya Pradesh का प्रथम फॉरेंसिक साइंस लैब सागर में ही बनाई गई है। Madhya Pradesh का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज सागर में ही स्थित है। पहला ट्रेनिंग कॉलेज है इंदौर में। Madhya Pradesh में सागर में पद्माकर समारोह मनाया जाता है। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य सागर में ही स्थित है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, एरण सती का प्रथम लेख यह सागर में ही स्थित है। तो दोस्तों इतना आपको सागर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh के किस शहर में दबंग फिल्म की शूटिंग की जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है महेश्वर। महेश्वर में दबंग फिल्म की शूटिंग की जाएगी। इस फिल्म की शूटिंग महेश्वर के 7 दिन तक चलेगी। नर्मदा घाट और अहिल्या किला परिसर में इसकी शूटिंग की जाएगी। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए भी है क्योंकि इस फिल्म से पहले जीनियस और पैडमैन भी यहाँ शूट की गई हैं।
तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Madhya Pradesh के किस जगह इन फिल्मों की शूटिंग की गई है, तो ऑप्शन है महेश्वर। दोस्तों अब बात आई है महेश्वर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको महेश्वर के बारे में बता दें। महेश्वर नर्मदा तट पर स्थित है जो खरगोन जिले में है। महेश्वर और मंडलेश्वर नर्मदा की दूसरी तरफ स्थित है। आपको बता दें इन दोनों शहरों को, महेश्वर और मंडलेश्वर को जुड़वा शहर भी कहा जाता है। तो इतना आपको महेश्वर के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में किसे बीसीसीआई का तदर्थ एथिक्स ऑफिसर नियुक्त किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है डी के जैन। हाल ही में डी के जैन को बीसीसीआई का तदर्थ एथिक्स अफसर बनाया गया है। ये बीसीसीआई के लोकपाल भी हैं, साथ ही इन्हें यह पद भी दिया गया है। आपको बता दें एथिक्स ऑफिसर का काम खिलाड़ी, कोच और अधिकारियों के टकराव की जांच करना है। यह कार्यकाल एक वर्ष का होता है। डी के जैन सुप्रीम कोर्ट के जज भी रह चुके हैं। दोस्तों अब बात आई है बीसीसीआई की, तो आपको इसके बारे में बता दें बीसीसीआई को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड कहा जाता है। इसकी स्थापना 1928 में की गई थी। बीसीसीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में है। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बीसीसीआई के बारे में बता दें, भ्रष्टाचार और एकाधिकार से निपटने सुप्रीम कोर्ट ने 2017 में एक समिति बनाई थी। तो इतना आपको बीसीसीआई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे ऊंचा पोलिंग बूथ कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में विश्व का सबसे ऊंचा पोलिंग बूथ स्थित है। यह पोलिंग बूथ ताजी, अ, ताशीगंगा गांव में स्थित है। यह हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में स्थित है। आपको बता दें समुद्र तल से यह 15,256 फीट ऊंचाई पर स्थित है। दोस्तों अब बात आई है हिमाचल प्रदेश की, तो आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में बता दें मैप में ये जगह हिमाचल प्रदेश को दर्शाती है। हिमाचल प्रदेश की स्थापना 25 जनवरी 1971 में की गई थी। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर। हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला। तो इतना आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे एस ए I L के कच्चे माल और लॉजिस्टिक का निदेशक बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है विवेक गुप्ता। हाल ही में विवेक गुप्ता को सेल के कच्चे माल और लॉजिस्टिक का निदेशक बनाया गया है। सेल से ये 1980 में जुड़े थे। सेल भारत की सबसे बड़ी स्टील निर्माता कंपनियों में से एक है। दोस्तों अब बात आई है सेल की, तो आपको इसके बारे में बता दें सेल का full form steel authority of India होता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में।
आपको बता दें, सेल के प्लांट भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला, बोकारो, बर्नपुर में स्थित हैं। तो इतना आपको सेल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लीमा 2019 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है मलेशिया। मलेशिया में लीमा 2019 का आयोजन किया जा रहा है। आपको लीमा के बारे में बता दें, इसका full form Langkawi international maritime aero expo होता है। पहली बार उन्नीस सौ इक्यानवे में इसका आयोजन किया गया था। इसका यह पंद्रहवां संस्करण है। आपको बता दें, इसमें भारत पहली बार हिस्सा ले रहा है। दोस्तों, अब बात आई है मलेशिया की, तो आपको इसके बारे में बता दें, मैप में ये जगह मलेशिया को दर्शाती है। राजधानी है मलेशिया की कुआला लुम्पुर। मलेशिया की करेंसी है रिंगित और मलेशिया के प्रधानमंत्री हैं महाथिर मोहम्मद। तो इतना आपको मलेशिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बार्क के अनुसार भारत में 2018 में किस खेल को सबसे ज़्यादा देखा गया है? जिसका सही ऑप्शन है कुश्ती। कुश्ती को भारत में सबसे ज़्यादा देखा गया है 2018 में। रेसलिंग की हिस्सेदारी 20 प्रतिशत रही। वहीं दूसरे नंबर पर है क्रिकेट, जिसकी हिस्सेदारी 19 प्रतिशत रही। और आपको बता दें, तीसरे नंबर पर है कबड्डी और यह 17 प्रतिशत देखा गया। दोस्तों, अब बात आई है बार्क की, तो आपको इसके बारे में बता दें बार्क क्या होता है। इसका फुल फॉर्म होता है broadcast audience research council of India. BARC की स्थापना 2010 में की गई थी। बार्क का हेडक्वार्टर मुंबई में है और बार्क के चेयरमैन हैं पुनीत गोयंका। तो इतना आपको बार्क के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय का कौन सा दीक्षांत समारोह मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अट्ठाईसवां। हाल ही में डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय का अट्ठाईसवां दीक्षांत समारोह मनाया गया है। इस समारोह में मुख्य अतिथि इसरो के पूर्व अध्यक्ष, वैज्ञानिक और पद्म विभूषण से सम्मानित डॉक्टर कृष्ण स्वामी कस्तूरी रंगन थे। ये विश्वविद्यालय सागर जिले में स्थित है। कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको इस विश्वविद्यालय की बता दें, ये प्रदेश की पहली विश्वविद्यालय है, किसी व्यक्ति विशेष द्वारा बसाई गई भारत की पहली यूनिवर्सिटी है। 1946 में डॉक्टर हरि सिंह गौर ने इस विश्वविद्यालय की स्थापना की थी और इन्हीं के नाम पर इस विश्वविद्यालय का नाम रखा गया। तो इतना आपको इस डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रदेश के कितने सरकारी कर्मचारियों को मार्च माह का वेतन नहीं मिलेगा? तो इसका सही ऑप्शन है एक लाख पचहत्तर हजार। एक लाख पचहत्तर हजार प्रदेश के सरकारी कर्मचारियों को मार्च माह का वेतन नहीं मिलेगा। सैलरी ना मिल पाने का कारण संचालनालय कोष एवं लेखा के सॉफ्टवेयर में इन कर्मचारियों के मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है, जिस कारण यह वेतन मिलने में देरी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में शिक्षित नारी सशक्त समाज की थीम पर कार रैली आयोजित की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। हाल ही में भोपाल में शिक्षित नारी सशक्त समाज की थीम पर एक कार रैली आयोजित की गई है। इस रैली में सिर्फ महिलाओं ने हिस्सा लिया है। कारों को महिलाओं ने बलून से सजाया है। रैली में फर्स्ट अवार्ड रुबीना खान को दिया गया है। दोस्तों, अब बात आई है भोपाल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको भोपाल के बारे में बता दें। भोपाल को झीलों का शहर भी कहा जाता है। Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही है। ताजुल मस्जिद देश की सबसे बड़ी मस्जिद भोपाल में ही स्थित है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी उन्नीस सौ चौरानवे में स्थापित की गई थी भोपाल में। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में ही बनाया गया है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में ही बनाया गया है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण भोपाल में हजारों मौतें हो गई थीं। तो दोस्तों, इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल Studyuniverse को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।